Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट maths tricks का वीडियो लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है Pythagoras Theorem. जी हाँ दोस्तों, आप सभी ने ये थ्योरम का नाम जरूर से सुना होगा एंड ये एक ऐसा टॉपिक है जो एक सातवीं का, आठवीं का, नौवीं का, दसवीं का, ग्यारहवीं का, बारहवीं का कोई भी स्टैंडर्ड का बच्चा जो है वो देखना चाहेगा और वो ये चाहेगा कि ये जो टॉपिक है उसमें वो हंड्रेड परसेंट जो है मार्क्स लेके आए और हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट इस टॉपिक का वो क्लियर कर सके। दोस्तों ये जो टॉपिक है अगर हम बात करें तो आपके हर एक स्टैंडर्ड में पूछता है। अगर हम बात करें जैसे इंट्रोडक्शन होता है सेवन स्टैंडर्ड में आपको बेसिक बताया जाता है कि Pythagoras Theorem क्या होता है, फिर एट में भी कहीं ना कहीं इसका यूज होता है। एंड ये एक ऐसा थ्योरम है जिसमें आपको थ्योरम भी पूछ सकता है अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड में रहोगे, या फिर एक ऐसा चीज़ है कि इसके ऊपर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं कि आपको साइड निकालना है या फिर हाइपोटेनियस निकालना है। ये सभी चीज़ जो मैं बोल रहा हूँ क्या होता है मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, don't worry about that. अगर आपको नहीं पता है तो बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिनको पहले से पता होगा कि what do mean by hypotenuse theorem and किस प्रकार माफ़ कीजिएगा Pythagoras Theorem और जो हाइपोटेनस वगैरह की जो मैं बात कर रहा हूँ वो क्या होता है, ये सभी पता होगा। लेकिन नहीं पता है तो डेफिनेटली आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हर चीज़ में आपको ये जो थ्योरम है पाइथागोरस ये यूज होता है। और एक चीज़ दोस्तों कि before starting this lecture I want to tell you something कि uh, हमारा जो सिलेबस है, अगर हम बात करें स्टैंडर्ड सेवेंथ से लेके स्टैंडर्ड इलेवेंथ तक हमने बहुत सारे सब्जेक्ट्स के बहुत सारे चैप्टर्स जो है अपलोड कर दिए हैं ऑलरेडी। तो अगर आप पढ़ाई करना चाहते हो, पढ़ाई स्टार्ट करना चाहते हो अपने सिलेबस का, तो आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो। हमारा चैनल JR tutorials के अंदर आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तो सेवन स्टैंडर्ड का साइंस एंड maths, फिर एट स्टैंडर्ड का साइंस एंड maths, नाइन स्टैंडर्ड का साइंस एंड maths, ये सेवन्थ एंड नाइन्थ के साइंस और maths टोटल हमने चैप्टर्स रिकॉर्ड करके रख दिए, कंप्लीट करके रख दिए और इस तरह से पढ़ाया, इस तरह से अपलोड किया है वीडियोस कि आपको बहुत आसानी से आ, मिल जाएंगे। आप थोड़ा सा एफर्ट डालोगे, थोड़ा सा ढूंढने में प्रयत्न करोगे तो आपको मिल जाएगा। तो आराम से आप देखो, चैप्टर नंबर वन से शुरुआत करो, आराम आराम से देखो एंड जितना हो सके इस वैकेशन का फायदा उठाओ, ताकि जब भी आप दो महीने के बाद जब अपने स्कूल में वापस जाओगे वैकेशन के बाद, तो ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ आपने पहले ही पढ़ के रखी होगी, बहुत सारे कंसेप्ट आपने बहुत सारे पहले ही क्लियर करके रख लिए होंगे, तो आपको बहुत एडवांटेज देगा दो महीने बाद। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये जो चीज़ हम करा रहे हैं, maths tricks तो करा रहे हैं, ये तो आप पढ़ ही रहोगे दोस्तों, वैकेशन चल रहा है, लेकिन इसके अलावा अपने सिलेबस की भी पढ़ाई शुरुआत कर दो एंड उसके लेक्चर्स हमने ऑलरेडी वीडियो बना के रखे हैं। और टेंथ स्टैंडर्ड की वही बात करें, maths टोटली कंप्लीट है, algebra geometry is totally completed and tenth standard का जो साइंस है वो भी almost ninety five percent you can say complete हो चुका है। बहुत पहले हमने वीडियो सब डाल के रखे हैं, लेकिन बचे कुछ कुछ चैप्टर है, जैसे कि अभी टेंथ स्टैंडर्ड का साइंस टू का चैप्टर नंबर थ्री हमने शुरुआत किया है, तो जो थोड़े बहुत बचे हुए चैप्टर्स है उसको हम लोग अभी बना रहे हैं एंड आने वाले दिनों में वो भी जल्द से जल्द खत्म हो जाएगा, तो आप उसको भी देख सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले Pythagoras Theorem एग्जैक्टली क्या होता है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो हमेशा एक चीज याद रखना दोस्तों कि पाइथागोरस जो थ्योरम होता है हमेशा यूज होता है राइट एंगल ट्रायंगल में, इसके अलावा कोई भी ट्रायंगल के अंदर, और ऑब्वियसली Pythagoras Theorem मतलब ट्रायंगल में यूज होता है, लेकिन आपको एक चीज मैं बता दूं कि कभी भी कोई भी ट्रायंगल में यूज नहीं हो सकता Pythagoras Theorem, ओनली यूज होता है किसमें, जिसमें 90 डिग्री होता है, और 90 डिग्री किसमें होता है, राइट एंगल ट्रायंगल में। तो let's suppose this is a triangle जिसका नाम मैं रख देता हूं ए, B and C. तो ये एबीसी जो नाम का ट्रायंगल है इसी में आपका Pythagoras Theorem अप्लाई होगा। तो Pythagoras Theorem जो होता है वो डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू क्या बोलता है, जो पाइथागोरस जो साइंटिस्ट थे, I mean to say mathematician थे, उन्होंने जो फॉर्मूला बनाया था वो क्या बनाया था, हाइपोटेनियस का स्क्वायर। मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, डोंट वरी गाइस। तो हाइपोटेनियस का square is equal to side square plus side square. ये किसका फॉर्मूला है, Pythagoras Theorem का फॉर्मूला है। अब ये फॉर्मूला का मतलब क्या है, इसको कैसे यूज करना है, ये सभी चीज मैं बताने वाला हूं, इसलिए ये वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। और एक बार आपने ये वीडियो देख लिया तो डेफिनेटली कोई भी एग्जांपल इसके ऊपर अगर आपको कोई पूछता है तो आप इसको इजीली सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे दिया हुआ है एंड ये जो राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है आपको, इसका एक फॉर्मूला होता है जिसका है, मैंने लिखा हुआ है बोर्ड पे, आप देखोगे तो hypotenuse square is equal to side square plus side square, ये आपको दिख रहा होगा, क्लियर है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें करना क्या है इसमें, तो हाइपोटेनियस का square is equal to side square side square लिखा है जो मैंने, तो ये एग्जैक्टली है क्या? अगर हम बात करें तो हमेशा एक चीज याद रखना कि कभी भी एक राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है उसमें जहां पे भी 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री का सिंबल यही होता है, आपने आपको पता ही होगा कि 90 डिग्री कैसे पता चलेगा कौन सा है, जो परपेंडिकुलर होता है। समझ लो इस तरह से कोई ट्रायंगल आपको बना के दिया है, लेकिन आपको ऐसा जो सिंबल है वो नहीं दिख रहा है, लेकिन आपको समझ जाना कि कहीं पे भी जो परपेंडिकुलर होता है इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, समझ में आ रहा है दोस्तों? तो जहां पे भी परपेंडिकुलर आपको दिख रहा है वो आपका 90 डिग्री है। तो कहां दिख रहा है परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर है, तो ये आपका 90 डिग्री हो गया। और हमेशा याद रखना 90 डिग्री के जो अपोजिट में जो साइड होता है, सामने, अपोजिट मतलब सामने, तो 90 ये है और उसके अपोजिट में, इसके अपोजिट में क्या है, ये लाइन है। तो ये जो लाइन यानी ये जो साइड है उसका नाम होगा दोस्तों हाइपोटेनियस। ये क्या है, हाइपोटेनियस, समझ में आया? और जो बच जाएंगे वो उसके साइड होंगे। तो ये हो गया साइड, पहला साइड हो गया, ये उसका दूसरा साइड हो गया, ठीक है। आप लिख दो ऐसा, समझ में आया? अब इसका यूज क्या है, ये तो आपको समझ में आ गया कि फॉर्मूला क्या है, हाइपोटेनियस का square is equal to side square plus side square, ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब मुद्दे की बात पे आते हैं जो कि है क्वेश्चंस। तो क्वेश्चंस कैसे पूछना है, ये तो चलो थ्योरम आपने समझ लिया, हाइपोटेनियस थ्योरम एक्चुअली क्या होता है ये आपने समझ लिया, ठीक है। तो अब आपको कोई क्वेश्चन पूछेगा, लेट्स सपोज आपको कोई पूछता है कि आपको वैल्यू निकालना है किस चीज का, Pythagoras Theorem के कोई भी साइड का। तो समझ लो आपको एक ट्रायंगल दिया है जिसमें आपको एक साइड जो है इसका वैल्यू दिया हुआ है थ्री, एक साइड है इसका वैल्यू दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर, ठीक है। थ्री सेंटीमीटर इसका, ये थ्री सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर दिया है, और आपको कोई बोलेगा कि हाइपोटेनियस निकाल के दिखाओ, ठीक है। ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछता है कि find the hypotenuse of a right angle triangle in which the side one is three centimetre and the side two is four centimetre, ऐसा बोल के रखा है। तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे? तो आपको पता है कि जब राइट एंगल ट्रायंगल दे दिया तो again we can use hypotenuse.
बराबर। और हम लोग Pythagoras Theorem अप्लाई कर सकते हैं। तो Pythagoras Theorem क्या बोलता है, हाइपोटेनियस का square is equal to side square plus side square है। तो हाइपोटेनियस का वैल्यू मुझे निकालना है, तो हाइपोटेनियस क्या है, यानी एसी है। हाइपोटेनियस क्या है, ए से लेके सी, यानी कि ए सी का square is equal to side क्या है हमारा, एक साइड है बीसी नाम का, तो लिख दो बीसी का स्क्वायर प्लस दूसरा साइड का नाम क्या है, ए बी, तो ए बी का स्क्वायर। एसी का वैल्यू मुझे पता नहीं है, समझ लो एसी का वैल्यू मुझे पता नहीं है, मुझे निकालना है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, एसी को वैसे का वैसे ही लिखूंगा। बीसी का वैल्यू मुझे पता है कितना है, देखो बी और सी का वैल्यू मुझे दिया हुआ है थ्री सेंटीमीटर, यानी कि क्या हो जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस ए बी का वैल्यू मुझे दिया हुआ है कितना है फोर सेंटीमीटर, यानी कि फोर का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लो, तो एसी का स्क्वायर is equal to three का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, तो नाइन प्लस सिक्सटीन कितना होता है, AC square is equal to हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो देयरफॉर एसी का जो वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा अंडर रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव, और जिसका वैल्यू होता है फाइव, तो फाइव सेंटीमीटर हमारा आंसर आ गया। यानी कि जो आपको क्वेश्चन पूछा था कि हाइपोटेनियस का वैल्यू निकाल के दिखाओ या फिर साइड जो है एसी का वैल्यू निकाल के दिखाओ, तो आपने निकाल लिया, कितना आ रहा है आपका वैल्यू फाइव सेंटीमीटर। तो पांच सेंटीमीटर है इस चीज का वैल्यू, तो आप लिख सकते हो यहाँ पे कि ये जो साइड है वो कितना लंबा है पांच सेंटीमीटर का, ये चार का है, ये तीन का है। तो इस प्रकार आप वैल्यू जो है वो निकाल सकते हो। तो और भी ऐसे एग्जांपल्स आपको पूछते हैं, लेकिन उम्मीद करता हूं इसके पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप लोगों को ये चीज बिल्कुल समझाई कि नहीं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये जो Pythagoras Theorem है ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार का थ्योरम है एंड कैसे इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो आगे बढ़ते हैं और दो एग्जाम्पल एटलीस्ट मैं आपको कराऊंगा, फिर आपको कुछ एग्जाम्पल्स में होमवर्क भी देने वाला हूं, ठीक है। तो ध्यान से देखना इस चीज को, इसको हम रफ कर लेते हैं, ये रफ कर लेते हैं, और ये जो हमारा थ्योरम है फॉर्मूला जो है इसको भी मैं रफ कर लेता हूं। अभी तो आपको याद हो गया होगा क्योंकि बहुत सिंपल है, हाइपोटेनस का square is equal to side का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर, ठीक है ना, यही हम लोग को सॉल्व करना है। तो लेट्स सपोज आपको कोई क्वेश्चन पूछता है, ध्यान से देखना ये क्वेश्चन कैसे पूछ रहा हूं, ठीक है। अब आपको कोई क्वेश्चन पूछता है, समझ लो ये एबीसी आपको दिया हुआ है एक ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल, और इसमें आपको बोला है कि आपका एक साइड का जो वैल्यू है वो एट सेंटीमीटर है, दूसरे साइड का जो वैल्यू है वो सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है, एट सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर, और जो तीसरे साइड का जो वैल्यू है, यानी कि ये जो क्या है, ये एसी क्या है, हाइपोटेनियस ही है ना, 90 के अपोजिट मतलब क्या है, ये हाइपोटेनियस है, यानी तीसरा साइड का जो वैल्यू है एसी का वैल्यू जो है आपको पता नहीं है, क्वेश्चन मार्क देके रखा है। तो आपको पूछा है फाइंड एसी, आपको क्वेश्चन पूछेगा एसी निकाल के दिखाओ, एसी का जो वैल्यू है वो निकाल के दिखाओ। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन में कभी नहीं दिया रहेगा, क्वेश्चन में कभी आपको ये नहीं दिया रहेगा कि आपको कौन सा मेथड यूज करना है या फिर कौन सा थ्योरम यूज करना है, तो आप देख के समझना होगा। आपको ये डायग्राम दिया रहेगा या फिर वैल्यू दिया रहेगा, तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि कभी भी राइट एंगल ट्रायंगल दिया है और इसमें कोई भी एक साइड आपको अगर नहीं पता है तो आप जो है बेशक Pythagoras Theorem यूज कर सकते हो। तो आप ऐसा लिख सकते हो बाय यूजिंग, देखो प्रॉपर से तरीके से बता रहा हूं, बाय यूजिंग Pythagoras Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem आपने लिख लिया। उसके बाद हमें पता है Pythagoras Theorem क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर होता है, हाइपोटेनियस का square is equal to sides का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर। ये हमारा मेन फॉर्मूला है। हाइपोटेनियस क्या है यहाँ पे, एसी है, समझ में आ गया। हाइपोटेनियस क्या है यहाँ पे, एसी है, तो एसी का square is equal to side क्या है, एक साइड का नाम है एबी, तो एबी का स्क्वायर, और दूसरे साइड का नाम है बीसी, तो बीसी का स्क्वायर लिख दिया। अब इसमें वैल्यूज डाल देते हैं, तो एसी का वैल्यू मुझे पता है कि नहीं, एसी तो हमें निकालने बोला है ना क्वेश्चन में, फाइंड एसी, तो हम क्या करेंगे, एसी को वैसे ही लिखेंगे, एसी का एसी ही लिख दिया। ए बी स्क्वायर, ए बी क्या है, सिक्स है, ए बी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स का स्क्वायर प्लस बीसी क्या है, बीसी का वैल्यू दिया हुआ है एट, तो ये हो जाएगा एट का स्क्वायर। तो अब इसको अगर हम प्लस करें, AC square is equal to six square कितना होता है, थर्टी सिक्स प्लस एट स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, तो थर्टी सिक्स प्लस सिक्सटी फोर करेंगे तो हमें पता है कि एसी स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसको और इसको प्लस करेंगे तो ये हंड्रेड आ जाएगा। हमें किस, किसका वैल्यू चाहिए, एसी का चाहिए, ये है एसी स्क्वायर, तो हमें एसी स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें चाहिए एसी। तो एसी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये हंड्रेड को अंडर रूट में डालना पड़ेगा, स्क्वायर रूट में डालना पड़ेगा। तो एसी का वैल्यू है स्क्वायर रूट ऑफ हंड्रेड, और स्क्वायर रूट का हंड्रेड क्या होता है सबको पता है, किस, कितना वैल्यू आता है, इस चीज का जो वैल्यू आता है वो आता है टेन, तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट होता है टेन सेंटीमीटर, तो आपका आंसर आ गया, यानी कि जो एसी आपने जो पूछा गया था आपको उसका वैल्यू जो आपका आ रहा है वो आ रहा है टेन सेंटीमीटर। क्लियर है दोस्तों? तो इसी प्रकार के ऐसे क्वेश्चंस आपको मेनली पूछा जाता है, बहुत सारी जगह पे पूछा जाता है, इसको आपके सिलेबस में भी इंक्लूडेड है ये चीज, एट्थ और नाइन्थ में ऐसे क्वेश्चंस पूछते भी है, ठीक है। टेंथ में भी ऐसे ही बेस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पर डायरेक्टली आपको ऐसे नहीं पूछेगा, कुछ अलग क्वेश्चंस रहेंगे, लेकिन इसमें आपको ये चीज यूज करना पड़ेगा। टेंथ में भी सेम ऐसे ही बहुत सारे अलग क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन इसमें ये जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं आपको इस्तेमाल करने होते हैं ताकि आप लोग कुछ चीज का वैल्यू जो है निकाल सके। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं ये चीज आपको समझ में आ गया। चलते हैं एक और एग्जाम्पल की तरफ एंड फिर आपको जाते जाते होमवर्क देके जाएंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं, इसको रफ कर लेता हूं मैं। ये हो गया हमारा <clears throat> क्वेश्चन रफ। अब हमें कुछ क्वेश्चंस इस प्रकार के भी पूछते हैं कंफ्यूज करने के लिए। देखो कंफ्यूज करने के लिए कभी-कभी क्वेश्चंस क्या पूछते हैं, आपको ना हाइपोटेनियस का जो वैल्यू है वो देके रखा रहेगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको जो हाइपोटेनियस का वैल्यू है वो देके रखा होता है। लेट सपोज इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है 17 सेंटीमीटर, एक साइड का जो वैल्यू है वो देके रखा है समझ लो आपको 15 सेंटीमीटर, ठीक है, और एक साइड जो है ए बी, इसका वैल्यू आपको नहीं दिया है और पूछ लिया है। तो इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है आपको, फाइंड ए बी। आपको क्या पूछ दिया इसमें, फाइंड ए बी, ए बी का वैल्यू निकाल के दिखाओ। तो कभी-कभी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस कंफ्यूज करने के लिए पूछते हैं। और इसमें होता क्या है बेसिकली, हर बार आपने जो क्वेश्चन सॉल्व किया, अभी जो मैंने दो क्वेश्चन इसके पहले कराए उसमें मैंने क्या कराया कि आपको हाइपोटेनियस का वैल्यू पूछा था, यानी कि जो एसी था उस चीज का वैल्यू आपको पूछा गया था, आपको निकालना है। लेकिन इस बार क्या है, आपको जो हाइपोटेनियस का जो वैल्यू है वो इस बार क्या है, दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी किस प्रकार सॉल्व करेंगे वो देखना। देखो कुछ भी इसमें नया नहीं है, अगर आप देखोगे ध्यान से तो इसमें कुछ भी नया नहीं है। नया क्या करना है आपको, सेम चीज, आपको एक चीज पता है कि this is a right angle triangle, first of all you know that कि राइट एंगल ट्रायंगल दिया है और आपको कोई भी एक साइड पूछा हुआ है, ये साइड है ना, तो साइड पूछा है या फिर कोई भी हाइपोटेनियस या फिर कुछ तो पूछा है, तो आप बिंदास यूज करोगे यहाँ पे Pythagoras Theorem, ठीक है। आपने क्या किया, Pythagoras Theorem जो है चलो यूज कर लिया। क्या होता है Pythagoras Theorem, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, ठीक है, is equal to side का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर, यही होता है आपका फॉर्मूला। हाइपोटेनियस का square is equal to side का स्क्वायर प्लस साइड का स्क्वायर, यही होता है ना। अब आपने एक चीज नोटिस किया कि यहां पे तो हाइपोटेनियस स्क्वायर का वैल्यू हमें ऑलरेडी दे के रखा है, कितना दे के रखा है उन्होंने, 17 सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, ये जो हाइपोटेनियस है इसके जगह पे लिख देंगे 17 का स्क्वायर, स्क्वायर है ना, लिख दिया स्क्वायर is equal to एक साइड का वैल्यू क्या है 15 सेंटीमीटर दे के रखा है उन्होंने, तो 15 का स्क्वायर, और दूसरा साइड जो है यानी ए बी वो आपको पता नहीं है, ठीक है ना। आप इसको एक स्टेप और बढ़ा सकते हो, जैसे मैंने हमेशा किया, आप इसको एक स्टेप बढ़ा सकते हो। कैसे बढ़ाओगे, देखो यहां से क्या था, हाइपोटेनस का नाम क्या है, एसी है, तो लिख दो पहले एसी का स्क्वायर is equal to एक साइड का नाम क्या है एबी, तो एबी का स्क्वायर, दूसरे साइड का नाम है बीसी, तो बीसी का स्क्वायर। अब इसमें वैल्यू डालो, अब थोड़ा अच्छा दिख रहा है ना, एक स्टेप मिस हो गया था लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो एसी क्या है 17 है, तो एसी का वैल्यू डाल दिया 17 का square is equal to AB कितना है यहाँ पे हमें पता नहीं है, एबी तो क्वेश्चन मार्क है, हमें निकालना है, तो एबी का वैल्यू हम वैसे का वैसे ही रखेंगे, यानी एबी का स्क्वायर प्लस बीसी का वैल्यू मुझे पता है क्या, यस पता है कितना है 15 सेंटीमीटर, तो यानी कि 15 का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लो, तो 17 का स्क्वायर जो होता है दोस्तों वो होता है 289, सबको पता है, स्क्वायर मैंने आपको बताया था, बहुत बार मैंने आपको बताया भी है कि आपको एटलीस्ट 20 तक याद रखने हैं, और मैंने ट्रिक्स भी बताया हुआ है। आप maths tricks के अंदर घुसोगे, ये सीरीज के अंदर प्लेलिस्ट जो बनाया उसके अंदर आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसमें हमने how to find square and square root दोनों बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हो, ठीक है। तो 289 is equal to A B square वैसे का वैसे ही रखते हैं, और ये 15 का स्क्वायर होता है, 15 का स्क्वायर कितना होता है 225, ये आपको समझ में आ गया, ओके। अब एक चीज आप जब नोटिस करोगे, ठीक है, एक चीज आप जब नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि ए बी का आपको वैल्यू निकालना है, ए बी का वैल्यू निकालना है। तो अगर मुझे ए बी का वैल्यू निकालना है तो ये जो 225 है 225, इसको मैं इधर भेज दूंगा 289 के पास, तो क्या हो जाएगा 289 minus 225 is equal to अकेला बच जाएगा वहां पे ए बी स्क्वायर, सीधा कर लेते हैं तो ये ए बी स्क्वायर हो जाएगा is equal to 289 minus 225 कितना होता है 64 होता है, तो A B square is equal to 64 हो गया, तो आपका ए बी का जो वैल्यू है आ जाएगा, therefore A B will be equal to under root of 64, और 64 का अंडर रूट कितना होता है 8 होता है, तो आपका आंसर आ गया 8 सेंटीमीटर। कितना सिंपल है, आप ही देख लो यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, कितना सिंपल है, बहुत ईजी है। और ऐसे टाइप के जब भी कोई एग्जाम्पल आपको पूछेंगे कोई भी एग्जाम में, चाहे आपका नॉर्मल सिलेबस का एग्जाम हो या फिर आप कोई भी एग्जाम कॉम्पिटिशन वाला दो फ्यूचर में, या फिर नॉर्मल तौर पर इसका यूज करना हो, तो आप इस प्रकार जो है यूज कर सकते हो। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा जो मेथड है Pythagoras Theorem को कैसे सॉल्व करना है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर, उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। एंड जाते जाते आपको होमवर्क देता जाऊंगा, तो होमवर्क के लिए तैयार हो जाओ दोस्तों, ठीक है।
होमवर्क के लिए तैयार हो जाओ, ठीक है। तो एक ही होमवर्क दूंगा, समझ लो this is the triangle, this is the triangle. आपको थोड़ा सा ट्विस्ट वाला दूंगा और आपको मुझे आंसर बताना है। हो सकता है आपका आंसर परफेक्ट ना निकले, लेकिन फिर भी आपको आंसर मुझे बताना है कमेंट करके। मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग आंसर निकाल पाएंगे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आ, आपको दिया हुआ है ट्वेंटी फोर, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है आपका सेवन, यहाँ पे आपको दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव, सॉरी माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे दिया है क्वेश्चन मार्क। तो आपको जो एसी है इसका वैल्यू निकालना है, यानी फाइंड एसी, एसी का वैल्यू जो है वो निकाल के दिखाओ। निकाल लोगे दोस्तों? This is your homework. एक ही एग्जांपल दे रहा हूं होमवर्क। तो ये ट्रायंगल है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जिसमें आपको एक साइड का वैल्यू दिया हुआ है एबी का सेवन सेंटीमीटर, बीसी दूसरा साइड है इसका वैल्यू ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर दिया है, और आपको ये जो एसी है ये क्वेश्चन मार्क है, यानी इसका वैल्यू निकाल के दिखाना है। तो यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर, और ये होमवर्क जरूर से सॉल्व करना, फटाफट से सॉल्व करना, और हमें कॉमेंट करके जरूर से बताना कि कितना आ रहा है इसका आंसर, ठीक है ना। हम भी देखना चाहते हैं कि कितने लोग यहाँ पे एक्टिव है और कितने लोग फटाफट से आंसर निकालना पसंद करते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे आपको ऐसे ही और भी टॉपिक्स चाहिए क्या तो प्लीज हमें कॉमेंट करके बताइएगा, और भी हम वीडियोस ऐसे ही बनाते रहेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज कमेंट करके बताना और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों, यूजफुल लगा है, कहीं ना कहीं अच्छा लगा है, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा एंड शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट होता है शेयर करना, जो मेहनत हम कर रहे हैं वो आगे भी पहुंचाइए दोस्तों, आ, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी एडवांटेज होना चाहिए, तो हर एक तक ये वीडियो पहुंचा देना, शेयर जरूर से करना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन जो होता है बाजू में छोटा सा उसको भी हिट कर देना दोस्तों, क्योंकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.